नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 10 अप्रैल शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोरोना महामारी की स्थिति पर कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों और मंत्रियों के साथ समीक्षा बैठक की। बैठक में पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी भी इसमें शामिल हुए। बैठक में राज्य में कोविड 19 के कारण उत्पन्न हालात की समीक्षा की गई। राज्यों के मुख्यमंत्रियों से चर्चा करते हुए सोनिया गांधी ने हालात का जायजा लेते हुए सलाह दी कि महामारी की दूसरी लहर से बचाव के लिए टेस्टिंग, ट्रैकिंग और वैक्सीनेशन की प्रक्रिया को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वैक्सीन की कमी का मुद्दा उठाते हुए केंद्र सरकार से सार्वजनिक तौर पर स्थिति स्पष्ट करने को कहा है। मुख्यमंत्री ने ट्वीट में कहा है कि प्रधानमंत्री ने 11 अप्रैल को ज्योतिबा फुले जयंती से 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती तक टीका उत्सव मनाने का आह्वान किया है, लेकिन राज्य में वैक्सीन ही उपलब्ध नहीं है। ऐसे में टीका उत्सव कैसे मनाया जा सकता है? भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने बूंदी में पेंशनर होलसेल दवा केंद्र पर कार्यरत संविदा कर्मी इंद्राज बैरवा को पच्चीस हजार की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। उसने दवा की खरीद फरोख्त के प्रकरण में कमीशन के रूप में ये रिश्वत मांगी थी। परिवादी ने इस बारे में एसीबी में शिकायत की, जिस पर आज उसे दबोच लिया गया। सरदार शहर में चालान काटने के विरोध में ट्रक यूनियन की ओर से शुक्रवार को एसडीएम कार्यालय के आगे मेगा हाईवे पर प्रदर्शन किया गया तथा जाम लगाकर विरोध जताया गया। जाम के कारण वाहनों की लंबी कतार लग गई। जाम की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर ट्रक ऑपरेटर्स को समझाइश कर जाम हटाया। इससे पहले बड़ी संख्या में ट्रक ऑपरेटर्स ट्रकों के साथ एसडीएम कार्यालय पहुंचे। मेगा हाईवे के दोनों तरफ ट्रकों को खड़ा कर चाबियां एसडीएम को सौंप दी गई। राजस्थान सिविल सेवा अपीलीय अधिकरण ने पुलिस विभाग को निर्देश दिए हैं कि वो हेड कांस्टेबल से पुलिस निरीक्षक पद तक पदोन्नति के लिए पदोन्नति बोर्ड का गठन करे। पदोन्नति बोर्ड शुरुआत में उच्च पद पर पदोन्नति करते हुए कांस्टेबल तक पहुंचे ताकि पात्र उम्मीदवार को पदोन्नति के लिए खाली पद मिल सके। इसके साथ ही अधिकरण ने कहा कि तीन सौ छियासठ कांस्टेबल को राहत देते हुए वर्ष 2013-14 में उपलब्ध 771 पदों को खाली मानते हुए छाया पद सृजित कर उन्हें पदोन्नति से भरा जाए। हिमाचल प्रदेश के चिंतपूर्णी स्थित मां चिंतपूर्णी के मंदिर में पूजा के लिए जाने वाले श्रद्धालुओं के लिए खुशी की खबर है। चिंतपूर्णी में कोरोना संकट के बीच हिमाचल प्रशासन ने माता श्री चिंतपूर्णी मंदिर में चैत्र नवरात्रों का मेला आयोजित करने का फैसला किया है। ये मेला 13 से 21 अप्रैल तक आयोजित होगा। मेले के दौरान नारियल चढ़ाने और ढोल नगाड़े व लाउड स्पीकर व चिमटा बजाने पर प्रतिबंध रहेगा। साथ ही भंडारा भी नहीं लग पाएगा।
लॉकडाउन की वजह से शादी कैंसिल होने के कारण ट्रैवल कंपनी द्वारा बस बुकिंग की राशि नहीं लौटाए जाने को भरतपुर जिला उपभोक्ता आयोग ने सेवा दोष माना है। बयाना की नारंग ट्रेवल्स के संचालक अनिल कुमार को आदेश दिए हैं कि वो ग्राहक प्रदीप कुमार जैन को बुकिंग राशि इकसठ सौ रुपये छः फीसदी ब्याज के साथ लौटाए, साथ ही उसे ही मानसिक परेशानी के लिए पाँच हजार रुपये हर्जाना भी दे। प्रदेश में वैट दर कम करने और बायोडीजल की अवैध बिक्री को रोकने की मांग को लेकर आज सभी पेट्रोल पंप बंद हैं। सुबह छह से लेकर रात के बारह बजे तक जोधपुर के सभी पंप बंद रहेंगे। पेट्रोल पंप बंद रहने से लोगों को कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि हड़ताल की जानकारी मिलने पर कल शाम शहर के सभी पंपों पर तेल भरवाने वाले वाहनों की लंबी कतारें लग गई थी। इसके बावजूद बड़ी संख्या में तेल भरवाने पहुंच रहे लोगों को निराश लौटना पड़ रहा है। और अब खबरें श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। राजस्थान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन और श्री गंगानगर पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के आह्वान पर शनिवार को प्रदेश व जिले में पेट्रोल पंप सुबह छह बजे से बंद रहे। इस दौरान पंप डीलर्स ने कलेक्ट्रेट के समक्ष धरना भी लगाया। पंप डीलर्स की यह हड़ताल रात बारह बजे तक जारी रहेगी। पेट्रोल पंपों की हड़ताल की पूर्व घोषणा के कारण अधिकांश लोगों ने कल ही अपने वाहनों के टैंक फुल करवा लिए थे। इस कारण किसी को बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं हुई। श्री गंगानगर पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन अध्यक्ष आशुतोष गुप्ता ने बताया कि एक समान रेट करने, पेट्रोल तथा डीजल को जीएसटी में शामिल करने और वैट कम करने सहित अन्य मांगों के समर्थन में आज जिले के सभी एक सौ पचास पंप बंद रखे गए हैं। श्रीगंगानगर जिले में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। बचाव और गाइडलाइन की पालना के लिए तमाम हिदायतों के बावजूद लोग लापरवाही से बाज नहीं आ रहे। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार पिछले नौ दिनों में एक सप्ताह में एक सौ सत्तानवे नए रोगियों की पुष्टि हो चुकी है, जो कि कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। जिले में एक अप्रैल को पंद्रह, दो अप्रैल को चौदह, तीन अप्रैल को सोलह, चार अप्रैल को सत्ताईस, पाँच अप्रैल को पच्चीस, छः अप्रैल को चौबीस, सात अप्रैल को बाईस, आठ अप्रैल को छब्बीस और कल नौ अप्रैल को अट्ठाईस कोरोना रोगी मिल चुके हैं। पदमपुर कस्बे में कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते प्रशासन की तरफ से सख्ती से गाइडलाइन की पालना के प्रयास किए जा रहे हैं। शनिवार को भी उपखंड अधिकारी के नेतृत्व में अभियान चलाकर बिना मास्क वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई। एसडीएम सुभाष कुमार, नगरपालिका अधिशासी अधिकारी साहब राम व पुलिस अधिकारियों ने मुख्य बाजार में दुकानों पर बिना मास्क मिले दुकानदारों, बिना मास्क घूम रहे लोगों के चालान का। श्रीगंगानगर में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर गेहूं की खरीद 12 अप्रैल से शुरू होगी। इसके लिए भारतीय खाद्य निगम अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दे रहा है। वहीं मंडी में गेहूं की आवक लगातार बढ़ रही है। प्राइवेट में व्यापारियों की ओर से गेहूं की खरीद भी हो रही है। सरकारी समर्थन मूल्य पर प्रदेश में अठारह लाख पचास हजार मीट्रिक टन गेहूं की खरीद का लक्ष्य तय किया गया है। श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ में 11 लाख मीट्रिक टन गेहूं की खरीद की जानी है।
श्रीगंगानगर में स्वास्थ्य विभाग में कार्यरत चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के बकाया वेतन भत्तों के तेईस लाख सत्ताईस हजार रुपये वसूली के लिए सीएमएचओ कार्यालय के तीन कमरों सहित अन्य सामान की नीलामी फिर से रखी गई है। पूर्व में सात अप्रैल को भी नीलामी में बोलीदाताओं के भाग नहीं लेने पर इसे स्थगित कर दिया गया था। अब श्रम न्यायालय ने चार मई तक फिर से नीलामी का नोटिस जारी किया है। जिला एवं सत्र न्यायालय के नाजिर अनिल गोदारा ने बताया कि न्यायालय के निर्देशानुसार नीलाम किए जाने वाले सामान की 15 अप्रैल तक सुपुर्दगी के लिए तहसीलदार को नोटिस जारी किया जा चुका है। पूर्व में डॉक्टर नरेश बंसल को सुपुर्दगी अधिकारी नियुक्त किया गया था। वे अब सेवानिवृत्त हो चुके हैं। नाजिर अनिल गोदारा के अनुसार पूर्व सीएमएचओ डॉक्टर नरेश बंसल ने कोर्ट में अर्जी लगाई थी कि वे 30 सितंबर 2020 को सेवानिवृत्त हो चुके हैं, उन्हें कुर्कशुदा सामान की सुपुर्दगी से मुक्त किया जाना चाहिए। श्रीगंगानगर में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम के हत्थे चढ़े जवाहर नगर स्थित तहसील कार्यालय में नियुक्त जूनियर कैशियर दिनेश प्रसाद को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। एसीबी के डीवाईएसपी भूपेंद्र सोनी ने बताया कि एक परिवादी को राजकोष में जमा राशि वापस लौटाने के एवज में कनिष्ठ कैशियर दिनेश प्रसाद को शुक्रवार को एक हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया था। आरोपी दो हजार रुपये पहले रिश्वत के रूप में ले लिए थे। एसीबी ने आरोपी को आज एसीबी की विशेष अदालत में पेश किया था। अदालत ने आरोपी को न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।